आज की वीडियोस में बताने वाला हूं कि आप लोग अपने YouTube channel पे Adsense Account को कैसे लिंक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियोस को।
आपको अपने YouTube channel पे Adsense Account link करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फोन में या लैपटॉप में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। अगर आप चाहते हैं मोबाइल फोन में जो वाई टी स्टूडियो का एप्लीकेशन है उससे कर पाऊँ तो शायद नहीं हो पाएगा, इसलिए आपको वाई टी स्टूडियो का ब्राउजर ही ओपन करना पड़ेगा, उस ब्राउजर में यूज करना पड़ेगा। तो मैं इस ब्राउजर में यूज ओपन कर लेता हूँ वाई टी स्टूडियो को। उसके बाद आ जाना है आपको यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग का, सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद चैनल का एक ऑप्शन मिलेगा, चैनल में आएंगे तो यहाँ पे एडवांस सेटिंग में ऑप्शन मिल जाएगा आपको। कैसे आया मैंने फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा। और मैंने चैनल के डैशबोर्ड पे हूँ अभी वाई टी स्टूडियो के, इसमें आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे चैनल का ऑप्शन मिलेगा, चैनल में आएंगे। उसके बाद में यहाँ एडवांस सेटिंग में, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो गूगल Adsense Account लिंक, यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा लिंक अकाउंट का। लिंक अकाउंट पे जैसे ही क्लिक करोगे आप तो यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है, जो भी आपका एडसेंस में नाम होगा। तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ अपना। उसके बाद आपको यहाँ पे एडसेंस का आईडी डालना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हो गूगल एडसेंस कस्टमर आईडी, तो यहाँ पे डालना पड़ेगा। ये कस्टमर आईडी कैसे मिलेगा आपको गूगल एडसेंस में, उसको भी मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको एक ब्राउजर ओपन कर लेना है, न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे एडसेंस के लिए मैंने एक शॉर्टकट बना के रखा हुआ है, तो मैं यहाँ एडसेंस को भी ओपन कर लेता हूँ, अपना Adsense Account को। अभी मेरा ये Adsense Account भी ओपन हो गया, देख सकते हो आप यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हो एक एडसेंस का आईडी यहाँ पे ईमेल आईडी के ऊपर दिख रहा होगा आपको, इसे जस्ट कॉपी कर लो। मैं यहाँ पे जैसे कॉपी कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ कॉपी कंट्रोल सी करा मैंने और मैंने इसे कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद आपको वापस आ जाना है इसी पेज में, then यहाँ पे आपको इसे कर देना है पेस्ट। उसके बाद ये वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद देख सकते हो एक्सेप्टेड आ गया है यहाँ पे ऑप्शन। इसके बाद यहाँ करना है डन। उसके बाद यहाँ करेंगे सेव, आपका Adsense Account हो जाएगा आपके चैनल से लिंक। इसके बाद आप फिर से जाएंगे सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद चैनल में जाएंगे, उसके बाद एडवांस सेटिंग, उसके बाद आ जाएंगे आप नीचे थोड़ा सा, तो यहाँ पे देख सकते हो आपका Adsense Account देख सकते हो लिंक हो चुका है, अवेटिंग अप्रूवल। उसके बाद आप एक ब्राउजर ओपन कर लेंगे, मैं क्रोम ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद फिर से आप Adsense Account में चले जाएंगे, Adsense Account में आएंगे, उसके बाद आप आ जाएंगे यहाँ पे नोटिफिकेशन में। मैं वेट कर लेता हूँ थोड़ा सा, ये ओपन हो रहा है, ओपन हो गया, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हो यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आया हुआ है, देख सकते हो यूट्यूब अकाउंट लिंक रिक्वेस्ट। इसका यूट्यूब का जो अकाउंट लिंक करना है उसके लिए अप्रूव और रिजेक्ट के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट आ चुका है। उसके लिए आपको यहाँ पे व्यू पे क्लिक करना है। व्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे यूट्यूब का डिटेल आ जाएगा, देख सकते हो सब्सक्राइबर वगैरह भी दिखाएगा। यहाँ पे वीडियोस कितने हैं मेरे चैनल पे वो भी दिखा रहा है, सारी चीजें यहाँ पे दिखा रहा है अप्रूवल। उसके बाद में यहाँ पे एक्शन में आएंगे और व्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ अप्रूव बटन पे क्लिक करेंगे।
वेट करेंगे थोड़ा सा तो यहाँ पे देख सकते हो यूट्यूब अकाउंट लिंक हो चुका है। यहाँ पे और देख सकते हो यहाँ पे लिंक दिखा रहा है, यहाँ से अनलिंक भी कर सकते हो इस अकाउंट को। चेक करने के लिए आप जस्ट यहाँ एक ब्राउजर ओपन करेंगे। मैं एक टैब ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद में वाई टी स्टूडियो को ओपन करता हूँ यहाँ पे। उसके बाद मैं चला जाता हूँ सेटिंग में, उसके बाद चैनल, एडवांस सेटिंग, then नीचे आता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो लिंक हो चुका है। यहाँ पे अब स्टेटस में लिंक दिखा रहा है।
I hope आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.